तो चलिए आज छः beautiful diya decoration करते हैं। तो ये मेरे पास कुछ कटआउट्स थे। अगर आपके पास ये कटआउट्स नहीं है तो आप इसको कार्डबोर्ड से सिंपली कट कर सकते हैं। लास्ट ईयर मैंने कार्डबोर्ड से ही कट करके बनाया था। चैनल पे मेरी वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है तो आप चाहें तो उसको चेकआउट कर सकते हैं, या आप बोलेंगे तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करवा दूँगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको पहले, पहला वाला जो कर रही हूँ मैं गोल्डन कलर से इस तरीके से कलर करके मैंने ड्राई कर लिया है। देखिए ये वाला बहुत सिंपल है, सबसे इजी वाले से मैं स्टार्ट कर रही हूँ। और उसके बाद मेरे पास कुछ कुंदन थे तो इसको साइडों में मैं इस तरीके से लगा दूँगी। देखिए वन बाय वन करके हमें इसे प्लेस कर देना। So welcome back to our channel everything is here with manjula. मैं manjula आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साइड में दिए गए बेल आइकन को जरूर हिट कर लीजिएगा, जिससे आपको आने वाले इस चैनल की वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल सके। मैं इसी तरीके की हेल्पफुल वीडियोज़ आपके लिए शेयर करती रहती हूँ। उसके साइड में मैंने इस तरीके से मिरर्स लगा दिए हैं। फर्स्ट आइडिया बहुत ही इजी है, आप चाहें तो एकदम इजी तरीके से इस तरीके से diya stand बना सकते हैं। देखिए इसको मैं बिल्कुल भी काम नहीं है, बिल्कुल भी तामझाम नहीं, लास्ट मिनट वाले में है। देखिए इस तरीके से मैंने दो बना दिए हैं यहाँ पे। ये देखिए इसके बाद मैं यहाँ पे कैंडल प्लेस करके आपको दिखा रही हूँ। अगर आप चाहें तो गोल्डन कलर दिया ले लीजिएगा, उसको भी गोल्डन कलर से पेंट करके और उसको भी इसमें डाल के रख सकते हैं आप, तो एक प्रॉपर दिया हो जाएगा। आप चाहें तो इसको competition वगैरह में भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो चलिए सेकंड आइडिया शेयर करते हैं। सेकंड आइडिया में मैंने जो बीच वाला हिस्सा है इसको मैंने सैप ग्रीन कलर से कलर किया है और साइडों में मैं एक्वा कलर का यूज़ कर रही हूँ। बीच में मैंने एक्रेलिक पेंट का यूज़ किया और साइड में मैंने चॉक पेंट का यूज़ किया है। आपका जो भी है उसका यूज़ कर सकते हैं। देखिए साइड में मैंने इसको इस तरीके से कलर कर लिया है। ये देखिए इसको करके हम इसको रख देंगे प्रॉपर ड्राई होने के लिए। ड्राई होने के बाद हम इसको डेकोरेट करना स्टार्ट करेंगे। तो इसके लिए मेरे पास से बहुत छोटे छोटे से मतलब ऐसे डेकोर जैसे आते हैं, आप देखते होंगे ज्वेलरी वगैरह में भी लगे रहते हैं, ये सिल्वर कलर के थे, तो मैंने इसको यहाँ पे प्लेस किया है। ये बहुत सस्ते मिलते हैं, मतलब दस रुपये का बहुत ज़्यादा मिल जाता है आराम से, उतने में तो आप पच्चीस तीस कैंडल बना लेंगे। तो इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पे साइडों में भी लगा दिया है। तो इसकी पूरी साइड्स को कवर करना है। थोड़ा सा टाइम टेकिंग है ये वाला, लेकिन काफ़ी सुंदर लग रहा है ये बनने के बाद और बहुत ही चीप है। इससे कुंदन थोड़े से कॉस्टली होते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, इससे थोड़े से कॉस्टली होते हैं, लेकिन ये बहुत ही ये चीप है। देखिए तो आप बोलेंगे मैम आपने कटआउट से बनाया है, तो कटआउट की जगह आप कार्डबोर्ड का यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। मैंने लास्ट टाइम कार्डबोर्ड से बनाया था, वो भी बहुत ही प्यारा निकल के आया था। देखिए उसके बाद मैंने चार सब तरह लगा के उसके बाद मैंने इसमें बीच में मिरर्स का यूज़ कर दिया है। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये, मतलब बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि हमने इसको घर पे इतना प्यारा सा बना लिया है। इस तरीके के जो होल्डर्स आते हैं मार्केट में बहुत ही कॉस्टली मिलते हैं। उसके बाद मैंने कुछ वाइट्स डॉट रख दिए हैं साइडों में। देखिए इस तरीके से मैंने कुछ डॉट रख दिया। आप चाहे तो सिंपली ऐसे भी छोड़ सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगता है। एक मैंने सेम रेड बनाया है, एक रेड और एक एक्वा बनाया, तो आप खुद देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये। इसमें भी आप मैचिंग का दिया कलर करके रख सकते हैं, एक में ग्रीन एक में रेड, तो काफ़ी खूबसूरत लगेगा। आप, मैं कैंडल्स यहाँ पे आपको प्लेस करके दिखा रही हूँ।
देखिए, आप चाहें तो यहाँ पे दिया भी जला के रख सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगेगा, क्योंकि इसकी जो बीच वाली स्पेस है ना काफ़ी बड़ी है तो आराम से दिया इसमें आ जाएगा, छोटा वाला जो दिया होता है। उसके बाद थर्ड भी मैंने सेम कलर कर लिया है, मैंने आपको कलर नहीं दिखाया, प्रोसेस सेम ही है, बीच में मैंने ऑरेंज किया, साइड में ग्रीन किया है, इसको भी मैंने ड्राई कर लिया है। इसके बाद इसको मैं साइडों में देखिए हाफ पर्ल जो आते हैं उससे मैं डेकोरेट कर रही हूँ। देखिए इस तरीके से मैंने हाफ पर्ल पूरे साइडों में लगा दिया है। ये देखिए इसमें भी मैं एक ग्रीन बनाऊंगी और एक ब्लू बनाऊंगी। तो आप पे देखिए इसको मैंने अच्छे से कर लिया। उसके बाद साइडों में मैं इसके भी मिरर प्लेस कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए डिफरेंट डिफरेंट शेप के मिरर का मैंने यूज़ किया है। देखिए उसके बाद उसके साइडों में मैं थोड़ा सा लिप शेप का भी मिरर यूज़ कर रही हूँ। सच बताऊँ तो मेरे पास जो मिरर्स बचे हुए थे मैंने वही यूज़ किया। बहुत सारे मिरर मेरे ख़त्म हो गए तो इसलिए मैंने सब में सेम नहीं यूज़ किया, सब में डिफरेंट डिफरेंट जो भी बचे हुए थे मैंने उसको उस तरीके से लगा दिया है। अब देखिए मैं यहाँ पे वो वहाँ पे मैं टू टूल से बताया था, यहाँ पे मैं माचिस की तीली से बता रही हूँ, ज़रूरी नहीं कि आप उसी से करें, तो किसी से भी आप इस तरीके से डॉट्स बना सकते हैं। साइडों में इस तरीके से हमें डॉट्स बनाना है। देखिए छोटा बड़ा डॉट्स बनाएंगे, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। इस तरीके से मैंने देखिए दो इधर बना लिए हैं, तो टोटल मैंने सिक्स दिया बनाया है। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। और हाँ, मैंने एक चीज़ बताना मैं भूल गई, मैंने सबको कलर ड्राई होने के बाद मैंने सब पे वार्निश अप्लाई कर दिया था, जिससे ये हमारा लॉन्ग लास्टिंग रहे और गंदा नहीं हो। देखिए तो इसमें मैं आपको कैंडल प्लेस करके दिखा दे रही हूँ, इसमें भी आप दिया बना के लगा सकते हैं। तो आप मुझे ज़रूर बताएं आपको कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।